सुप्रीम कोट ने मुहर्म जलूस निकालने की जो याचिका थी उसको खारिश कर दिया है सुप्रीम कोट का कहना है कि अगर जलूस निकालने की अनुमती दे दी तो अपराजकता फैल जाएगी बतादें कि शिया धर्म गुरू कलवे जबवाब ने पूरे देश में इस सब्सक्तान नहीं होता जहां पर प्रतिबंद और साफधानी बरती जा सके इसी के चलते हमारे साथ मौजूद है अंजुबने हैद्री के सचीव मौसिन हुसेन उन से जानेगी कि इस बार इस पर को किस तरह से मना रहे हैं यह बताईए कि इस बार सुप्रीम कोट ने जो आदे प्रॉपर मसलक पे उसका इल्जाम लग जायागा कि इस विज़ा से कोरोना को और ठालाया गया तो हमें सुप्रीम कोट के गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए उसी तरीके से जो गवर्मेंट के गाइडलाइंस तरीके से महरमदारी करने चाहिए चाहें वह पांच आदमिय के लिए जाने की इजाज़त हो उसी तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग के साथ उस पर्व को अंजाम देना चाहिए तो यह जो पर्व है कि इसका क्यों मनाया जाता है यह मैं सब्सक्राइब कर्वला में तीन दिन भूका प्यासा रखकर शहीद कर दिये गए तो उनकी याद में यह मुहरम मनाया जाता है इस बार आप यह पर्व किस तरीके से मना रही है मैं इस तरीक इस बार बस यह लगा लिजे एक रस्म अदाईगी हो रही है क्योंकि ना तो गौर्मेंट का कोई भी इस तरीके का ओर्डर है हम पांच लोग प्रोग्राम और्गनाइज करते हैं जो ऑनलाइन ही चलता है पांच-छे लोग प्रोग्राम में होते हैं वो अपना पूरा मास्क और सैनिटाइजर का इस्टिमाल करके उन्हें सोशल डिस्टिंसिंग के साथ बैठाके कि यह पांच हे लोग और ऑन-लाइन मजलिस करते हैं और उसके बाद अपना प्रोग्राम को अंजाम देते हैं यह उसके भी जो दस-बारा दिन जो चलेगा महरम का तो इसमें यह इसी तरीक़े से हम लोगों ने प्लैन किया है कि इसी तरीके से अंजाम देना है इस पहले आप देथ हो गई है तो उनकी कमी तो खलेगी खलेगी और फाइदाबाद में बड़ी मेहनत करी शिया समुदाय को इखटा करने में और घर घर जाके लोगों को बुलाया जाता था और हमारे दो कमरों के घर में वो महरमदारी का अंजाम दिया जाता था जी तो मैं इस से पहले हम जलूस और अलम और ताजिया निकालके महरमदारी करते थे और इस साल जो 1442 साल से मुसलसल चला आ रहा है कि पूरे वर्ड में शिया समुदाय बनाता है लेकिन इस साल ना तो वो जलूस है ना अलम है ना ताजिया है बस एक मजलिस जो भी और्गनाइज हो रही है ऑनलाइन वो उसी तरीके से ऑनलाइन तरीके से ही मजलिस को अंजाम दिया जा रहा है जी हर पर्व की अपनी खासियत होती है तो इस पर्व की क्या खासियत है मैं जरसल हमारे लिए यह साल का सबसे यह लगा लगा लिए सवा दो महीने हमारे शोक के महीने होते हैं जो कि हम गम मना के क इसको अंजाम देते हैं ना तो हमारे घर के मतलब घर में कोई शादी तैवार कोई किसी तरीके का कोई प्रोग्राम कोई खुशी नहीं होती यह सवा दो महीने हमारी गम के साथ गुजरते हैं किया अपील करना चाते किया गोहार लगाना चाते उनका जो और है कि इस बार जो जुलूस नहीं नीकाला जाएगा तो क्या कहना है मैं सरकार से बस यह है कि सरकार भी थोड़ा सा हम लोगों को देखते वे भी कि अगर थोड़ा बहुत अगर कुछ उपर नीचे हो जाता है तो उसको देखते वे कि चलो कोई वात नी वो खुद उनसे पालन करवाए अगर कहीं कोई किसी से मिस्टेक होती है या कोई अगर दो-चार लोग जादा उन्हें समझा दे कि यह गाइडलाइन से उसके तरीके से आप फॉलो कीजिए तो कोई परशानी नीए यह मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं परशासन से गवर्मेंट से हमारे पीछे सारी काफी सारी चीज अच्छी है कि प्यारी मूरत जो रखी हुए क्या है यह क्या ची है यह समझ लिजे कि यह उन्सके नाम से मनसूब है और यह हमारा पवित्र स्थल है इसे ताजिया भी कह सकते हैं आप जो हम लोगों नहीं हैंड मेड खुद बनाया है यह ताजिया रखावा यहां पर हैंड मेड रखावा है जी कैमराबन पंकत के साथ समवादा कृष्णा पाइने हर यहना